हेलो फ्रेंड्स, R Programming की इस वीडियो सीरीज में आज हम बात करेंगे Line Graph की। ओके फ्रेंड्स, लाइन जो ग्राफ है बेसिकली पॉइंट्स को कनेक्ट करके और लाइंस को ड्रॉ करने के लिए काम में लिया जाता है ग्राफ में। Okay so friends, there are this points connecting to a data to show the continuous changes. जो हमारा डेटा है उसके जो पॉइंट्स जो हैं, और पॉइंट्स के रूप में भी आप जो है ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं, और पॉइंट्स और लाइंस के थ्रू दोनों को कंबाइन करके, पॉइंट्स और लाइंस के थ्रू दोनों को कंबाइन करके भी आप जो है ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं। ठीक है, and this graph can move up and move down. Okay, जो पॉइंट्स जो हैं वो बेसिकली अप भी हो सकते हैं, डाउन भी हो सकते हैं। तो जब उन पॉइंट्स को हम मिलाएंगे तो हमारी जो लाइंस है वो अप हो सकती है और डाउन भी हो सकती है। ठीक है, and basically R provides a plot function to draw the line graph. ठीक है, प्लॉट फंक्शन के कुछ पैरामीटर्स है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला जो पैरामीटर है दैट इज अ वेक्टर, सबको पता ही है। दूसरा है टाइप। अब फ्रेंड्स ये जो टाइप जो पैरामीटर है वो मैं आपको बताता हूँ। पहला है आपका, इसमें तीन तरह की वैल्यूज पास होंगी। एक तो है आई, ठीक है, to draw the lines only. ठीक है, दूसरा जो पैरामीटर है that is the P. P जो पैरामीटर है सिर्फ पॉइंट्स को प्री करने के लिए काम में लिया जाता है, जो पॉइंट्स है उसको प्रिंट करने के लिए काम में लिया जाता है। ठीक है, पहला है आई, लाइन को ड्रॉ करने के लिए, पी सिर्फ पॉइंट्स को ड्रॉ करने के लिए, और ओ जो है पैरामीटर वो दोनों लाइन और जो पॉइंट्स है उन दोनों को प्रिंट करने के लिए काम में लिया जाता है। ठीक है, एक्स और Y lab, these are the use for the X axis and Y axis. ठीक है, मेन हम सबको पता ही है कि basically use for the title purpose and colour जो है उसके लिए हम यूज क्या लेते हैं, सी ओ एल पैरामीटर। ठीक है, तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं एक यहाँ पे मैंने एक वेक्टर बना लिया है, आप देख सकते हैं। वेक्टर को हम प्रिंट करवाएं तो उसकी वैल्यूज कुछ इस तरह से नजर आएंगी हमारे सामने। अब इसका मैं जनरल में ग्राफ प्लॉट करता हूँ। ठीक है, जनरल बाय डिफॉल्ट जो प्रिंट हो रहा है फ्रेंड्स वो क्या है, इन द फॉर्म ऑफ जो है वो डॉट्स की फॉर्मेट में प्रिंट हो रहा है। ये आप देख सकते हैं, इसको मैं जूम करूँ फ्रेंड्स तो आप देखें जो डॉट्स की फॉर्मेट में ग्राफ हमारे सामने प्रिंट हो रहा है। ठीक है, तो अगर आपको आप चाहते हैं कि ये जो डॉट्स की फॉर्मेट में नहीं हो के डॉट्स और लाइन की फॉर्मेट में हो, ठीक है, तो इसका आपको टाइप क्या देना पड़ेगा, ओ देना पड़ेगा। जैसे कि आप मैं इसको एग्जीक्यूट करके दिखाऊं, अब जो ये ग्राफ जो ड्रॉ हुआ है फ्रेंड्स आप देखें इसमें डॉट्स भी हैं और लाइन भी है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूं आई, क्या लिखता हूं मैं, आई, और इसमें लिखना पड़ेगा कैपिटल आई, ठीक है।
This one is a capital I, plot हो गया और अब मैं कैपिटल आई लिखता हूँ friends. So this indicating the error, ये कैपिटल आई जो है पैरामीटर नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, हम इसमें पास करते हैं बेसिकली पी, ठीक है, पी पास करते हैं। तो जब पी पास किया तो पॉइंट आ रहे हैं, ठीक है, और ओ पास करेंगे तो इसमें दोनों जो पॉइंट और लाइन है ये दोनों प्रिंट होगी, ठीक है। और यहाँ पे friends basically this one is not, एक बार हम एल अप्लाई करके देखें, यहाँ पर हम एल अप्लाई करके देखें तो ये रहा एल, ठीक है। एल से जो है आपकी लाइन प्रिंट हो जाएगी। दिस वन इज, यहाँ हम इसको करेक्शन कर लेते हैं एल, ठीक है। तो एल से जो है सिर्फ आपकी लाइन प्रिंट होगी, यहाँ हम डॉट्स जो है वो प्रिंट नहीं होंगे, ठीक है। फिर से मैं बता देता हूँ, एल जो है आप यूज करेंगे किसके लिए, सिंपल लाइंस के लिए, पी यूज करेंगे सिंपल पॉइंट्स के लिए, और लाइन और पॉइंट्स दोनों अगर आपको चाहिए तो आप क्या यूज करेंगे, ओ, ठीक है। ग्राफ प्लॉट हो गया, ओके। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर एक्स लैब और वाई लैब पैरामीटर्स की, ठीक है। तो एक्स लैब और वाई लैब पैरामीटर्स, जैसे आपको पता है कि यहाँ पर जो एक्स जो डायरेक्शन है और जो वाई जो डायरेक्शन है उसमें अगर हमें इसकी नेमिंग करनी है तो उसके लिए हम एक्स लैब और वाई लैब पैरामीटर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर एक्स लैब में जो एक्स जो डायरेक्शन उसमें मैंने दिया है मंथ और वाई डायरेक्शन मैंने दिया है टेम्परेचर, ठीक है। कलर यहाँ पर ब्लू दिया है, आप चाहे तो यहाँ पर कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर रेड दे देता हूँ, ये मैंने रेड दे दिया। तो अब जो है देखिए आप जो लाइन जो हमारे आ रही है उसका कलर क्या हो गया, रेड हो गया है। जूम करके मैं आपको आउटपुट शो करूँ तो ये देखिए आप आउटपुट शो हो रहा है, ठीक है। ये तो हमने बात की फ्रेंड्स एक पर्टिकुलर सिंगल लाइन की, लेकिन अगर यहाँ मल्टीपल लाइंस अगर हमें ड्रॉ करनी हो तो हम किस तरह से करेंगे। देखिए आप तीन वेक्टर ले लिए मैंने यहाँ पे, डब्ल्यू वाई वी डब्ल्यू और X, these are the three vectors, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने प्लॉट जो फंक्शन है उसमें हमने पहला वेक्टर पास किया तो ये लाइन जो है हमको शो हो रही है, ठीक है। अब क्या करना है हमें, अगर हमें मल्टीपल लाइंस को फ्रेंड्स ऐड करना है इस पर्टिकुलर प्लॉट में तो हमें यहाँ पर यूज करना पड़ेगा लाइंस फंक्शन का। किसका यूज करना पड़ेगा, लाइंस फंक्शन का। अब लाइंस फंक्शन में मैं क्या करूंगा, जो हमारे नेक्स्ट जो दो वेक्टर हैं डब्ल्यू और एक्स उसको मैं पास करूंगा। तो मैंने लाइंस फंक्शन में जो है डब्ल्यू और एक्स को पैरामीटर को पास किया। जो डब्ल्यू जो पैरामीटर है उसमें देखें आप उसका कलर मैंने क्या दिया है, रेड। तो आउटपुट में आपके सामने देखें यहाँ पर रेड जो है वो लाइन ड्रॉ हो चुकी है सेकंड वेक्टर की। और इसी तरह से अगर मैं थर्ड वेक्टर को एग्जीक्यूट करूँ एक्स को, तो अब आप देखें यहाँ पर इसका जो ब्लू जो लाइन है वो भी ऐड हो चुकी है। So we have the multiple lines in a plot, ठीक है। इन प्लॉट के अंदर हम मल्टीपल लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं with the help of line function. कैसा, लाइंस फंक्शन के थ्रू हम मल्टीपल लाइंस को भी हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है।
सो, ये था फ्रेंड्स R line graph, ठीक है, कि Line Graph को हम R Programming में किस तरह से ड्रॉ करें। With to draw the R line graph we use the plot function, और प्लॉट फंक्शन के जो एट्रीब्यूट्स थे, जो लाइंस जो फंक्शन था कि हमें किस तरह से मल्टीपल लाइन को ऐड करना है, ये भी मैंने आपको सिखा दिया है फ्रेंड्स। सो आई होप कि इस वीडियो से आपको Line Graph समझ में आ गया होगा। आने वाले वीडियो में कुछ और जो ग्राफ हैं जो R Programming में इंप्लीमेंट होते हैं, लाइक, uh, दूसरे जो लाइक स्कैटर्ड ग्राफ है, ठीक है, तो इस तरह के जो ग्राफ है वो किस तरह से प्रिंट होते हैं, उसके लिए कौन से functions pre defined R programming में अवेलेबल है, ये सारे हम आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो आई होप कि आज का जो हमारा ट्यूटोरियल था R Line Graph के ऊपर बेस्ड, ये आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video.